हम बात कर रहे हैं IRFC की लास्ट टेडिंग डे की बात करें तो चार परसेंट के ऊपर का अपसाइट हमको IRFC में देखने के लिए मिला है 165 की लेवल से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया कहां से 165 की लेवल से रिजेक्शन लिया और लगा तार गिरावर टेकने के लिए मिली 115 की लेवल से स्टॉक ने सपोर्ट लेके बॉंस बैक किया एक जंप आया 145 तक का अगें इस टॉक ने रिजेक्शन लिया अपने इस लोग को ब्रेकड़ॉन नहीं किया 134 से 135 के बिट्विन 135 के बिट्विन स्टॉक कंसोलेट हुआ और चंप के साथ इस टॉक ने जहां रिजेक्शन फेस कर रहा था 140 का लेवल इसको ब्रेकड़ लेता वा नजर आ रहा है अब यहीं लेवल इमेडियेट सपोर्ट का का काम करेगा और हम देख सकते इस टॉक ने जहां जिस जगह से पहल आरी टैंड नजर आ रहा है लेकिन यहां से हमको बड़ा सेलिंग देखने के लिए नहीं मिला इस टॉक अपने हाइब के आसपास ही हमको लोजिंग देखने के लिए मिलिए अब जहां कलोजिंग दिये 1,40 का लेवल इमेडियेट सपोर्ट का का काम करेगा और इस टॉक पर रखना इसी लेवल पन वन 45 के लेवल आने वाले ट्रेडिंग डे में इसको ब्रेक ओड दे सकता है अगर इसको ब्रेक ओड दे गया तो अगला तारगेट बनेगा 150 का लेवल और 150 के लेवल को स्टॉक ब्रेक ओड करके जहां से गिरावट डिकाया था हमने स्टाट में डि 65 के लेवल पर जंप आया था रिजेक्शन ले गया इस लेवल पर और गिरावट के साथ अपने इस लोग को ब्रेक डॉन किया तो यह तगडा रजिस्टंस का काम करने वाला है लगात्तार तेजी के लिए आया रपसी को 165 को ब्रेक ओड देना पड़ेगा और इसके ब्रेक स्कॉर्ट के चांस बनते नजर आ सकते हैं अगर आप डिमेट अकॉंट ओपन करना जाते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो वीडियो जो एजुकेशन परपस के लिए कोई बाई से लिए होल्ड के सला नहीं